नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज हम लोग जानेंगे BOLT के डायमेंशन के बारे में कि BOLT का ये जो डायमेंशन लिखे रहता है, बहुत बार स्टोर वगैरह में जाइएगा आप लोग तो स्टोर के अंदर में जहाँ BOLT रखे रहते हैं वहाँ पे ये नंबर लिखा हुआ रहता है। तो इसका मतलब क्या है ये जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप BOLT वहाँ से सही BOLT ला पाइएगा और यूज कर पाइएगा। तो इस डायमेंशन का मतलब आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज मैं इस डायमेंशन का मतलब बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। चैनल में अगर नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को तुरंत अभी subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। अभी ये एक नंबर लिखा रहता है रेक का ऊपर बारह, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ लिख के रखा हुआ है बारह, वन पॉइंट फाइव और फिफ्टी। ये जो बारह देख रहे हैं ना, ये बारह इस BOLT का डायमेंशन है। ये जो BOLT का साइज है ये बारह का BOLT है, ठीक है। पहला जो नंबर लिखे रहता है इसका मतलब है कि ये बारह का BOLT है, ये बता रहा है, ठीक है। बारह का BOLT है मतलब यहाँ से लेके और यहाँ तक का जो इसका आउटर डायमेंशन है वो बारह है, ठीक है। तो ये बारह का BOLT है, क्लियर हो गया पहला नंबर। अब ये वन पॉइंट फाइव, ये वन पॉइंट फाइव का क्या मतलब है? वन पॉइंट फाइव जो है वो पिच का जो दूरी है, देखिए यहाँ पे जो लिख दिया मैंने, दो एक जो पिच बनता है, जो थ्रेड मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ सामने से BOLT को, ये जो आप थ्रेड देख रहे हैं एक एक थ्रेड, इस थ्रेड का दूरी वन पॉइंट फाइव है, ठीक है। ये वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव कर करके पूरा थ्रेड बना हुआ है इसका। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया, देखिए पिच, एक पिच से दूसरे पिच की जो दूरी है वो वन पॉइंट फाइव है। क्लियर हो गया। बारह जो हो गया BOLT का डायमेंशन हो गया, BOLT का आउटर डाया, इसका BOLT का साइज बारह है, ट्वेल्व एम ट्वेल्व, ठीक है, एम ट्वेल्व लिखा रहता है, तो ये एम ट्वेल्व है। और वन पॉइंट फाइव क्या है, वन पॉइंट फाइव पिच का डायमेंशन है। एक पिच से दूसरे पिच, पिच जो थ्रेड का बीच में जो गैप रहता है ना BOLT का, उसको पिच बोला जाता है। तो उस पिच का जो डायमेंशन है वो वन पॉइंट फाइव है। अब जानते हैं फिफ्टी, फिफ्टी क्या है? फिफ्टी जो उसका थ्रेड का लेंथ रहता है, जैसे इस हेड के बाद में ये हेड है, हेड के बाद में यहाँ से लेके यहाँ तक का जो लेंथ है वो फिफ्टी है इस BOLT का। तो जब भी आपको बोला जाए फिफ्टी का एम ट्वेल्व बाई फिफ्टी का BOLT लाओ, तो ये रेक में आपको देखना पड़ेगा, लिखे रहता है, उसको देख के लाना पड़ेगा। और पूछा भी जा सकता है कि इसका मतलब क्या है, तो वो जानना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या है एम ट्वेल्व तो लेके आ गए फिफ्टी, फिर उसका मतलब क्या आप बता नहीं पाइएगा।
ठीक है, पूरा क्लियर हो गया। बारह जो है BOLT का साइज है, वन पॉइंट फाइव जो है वो एक थ्रेड से दूसरे दूसरे थ्रेड का जो बीच का गैप है वो वन पॉइंट फाइव का है, ठीक है, उसका पिच जो है, और फिफ्टी इसका BOLT का डायमेंशन है। अब थ्रेड थ्रेड का जो एंगल रहता है वो कितने डिग्री में रहता है ये भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है। थ्रेड का जो एंगल रहता है ना वो एम एम वाले BOLT का रहता है सिक्सटी डिग्री का रहता है, और इंच वाले BOLT का जो रहता है एक इंच भी आता है, ये एम एम है, ये एम ट्वेल्व है, ठीक है, उस तरह का इंच भी आता है, ये एम ट्वेल्व है, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, ठीक है, ये एम ट्वेल्व BOLT है ये। तो इस तरह का सेम एक इंच का भी BOLT आता है। तो इंच का जो थ्रेड का एंगल बनता है ना वो अलग रहता है, वो 55 डिग्री में आता है उसका जो थ्रेड का एंगल, ये जो एंगल कट देख रहे हैं आप, ठीक है, वो 55 डिग्री में कट रहता है, और एम एम का जो रहता है वो 60 डिग्री में इसका थ्रेड का कट रहता है, ठीक है। क्लियर हो गया, मैंने बहुत अच्छे से समझाने का कोशिश किया। और हर एक BOLT में ही सेम रहता है। आप कभी भी आप स्टोर वगैरह में जाओगे तो इस तरह का रेक में एक लिखे रहता है, कोई सा भी स्टोर में चल जाइएगा तो इस तरह का आपको रेक में लिखा हुआ मिलेगा एम टेन, एम ट्वेल्व। फिर उसका आपको थ्रेड भी देखना बहुत ज़रूरी है कितना है, कहीं किसी में एक एम एम होगा, किसी में दो एम एम होगा, किसी में वन पॉइंट फाइव रहेगा। तो जिस हिसाब का BOLT आपको बोला जाए उसी को लाइए और उसी को यूज कीजिए, और ये डायमेंशन को याद रखना आपको, ठीक है। एम ट्वेल्व जो हो गया BOLT का साइज हो गया, वन पॉइंट फाइव हो गया जो पिच का, एक पिच से दूसरे पिच का, मतलब एक थ्रेड से दूसरे थ्रेड का बीच की जो गैप है वो पिच हो गया one point five M M, और fifty M M dimension bolt का लेंथ है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो मेजरमेंट है वो फिफ्टी एम एम का है इसका जो लेंथ है, ठीक है दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो चैनल को अभी तुरंत subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहेगा। और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।